हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Rahul K Book Summary Video channel में ज़िन्दगी के पत्थर, कंकड़ और रेत Hindi Motivational Story. दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे द्वारा लिखी गई किताब The Personality Development आपको जरूर पढ़नी चाहिए। इस बुक में आपको काम में ध्यान ना लगना, तनाव में रहना, आलस आना, अकेलापन लगना, दिमाग सक्रिय ना होना और असफलता को अवसर में कैसे बदले, इसी तरह के बहुत सारे जवाब आपको इस बुक में मिल जाएंगे। बुक के बारे में और जानने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए और वहां से इस बुक को खरीद सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फिलॉसफी के एक प्रोफेसर ने कुछ चीजों के साथ क्लास में प्रवेश किया। जब क्लास शुरू हुई तो उन्होंने एक बड़ा सा खाली शीशे का जार लिया और उसमें पत्थर के बड़े बड़े टुकड़े भरने लगे। फिर उन्होंने स्टूडेंट्स से पूछा कि क्या जार भर गया है, और सभी ने कहा हाँ। तब प्रोफेसर ने छोटे छोटे कंकड़ों से भरा एक बॉक्स लिया और उन्हें जार में भरने लगे। जार को थोड़ा हिलाने पर ये कंकड़ पत्थरों के बीच सेटल हो गए। एक बार फिर उन्होंने छात्रों से पूछा कि क्या जार भर गया है, और सभी ने हाँ में उत्तर दिया। तभी प्रोफेसर ने एक सैंड बॉक्स निकाला और उसमें भरी रेत को जार में डालने लगे। रेत ने बची खुची जगह भी भर दी और एक बार फिर उन्होंने पूछा कि क्या जार भर गया है, और सभी ने एक साथ उत्तर दिया हाँ। फिर प्रोफेसर ने समझाना शुरू किया, मैं चाहता हूं कि आप इस बात को समझें कि ये जार आपकी लाइफ को रिप्रेजेंट करता है। बड़े बड़े पत्थर आपके जीवन की जरूरी चीजें हैं, आपकी फैमिली, आपका पार्टनर, आपकी हेल्थ, आपके बच्चे, ऐसी चीजें कि अगर आपकी बाकी सारी चीजें खो भी जाएं और सिर्फ ये रहे तो भी आपकी जिंदगी पूर्ण रहेगी। ये कंकड़ कुछ अन्य चीजें हैं जो मैटर करती हैं, जैसे कि आपकी जॉब, आपका घर इत्यादि। और ये रेत बाकी सभी छोटी मोटी चीजों को दर्शाती है। अगर आप जार को पहले रेत से भर दो तो कंकड़ों और पत्थरों के लिए कोई जगह नहीं बचेगी। यही आपकी लाइफ के साथ होता है। अगर आप अपना सारा समय और ऊर्जा छोटी छोटी चीजों में लगाते हो तो आपके पास कभी उन चीजों के लिए टाइम नहीं होगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उन चीजों पर ध्यान दीजिए जो आपकी हैप्पीनेस के लिए जरूरी है। बच्चों के साथ खेलिए, अपने पार्टनर के साथ डांस कीजिए, काम पर जाने के लिए, घर साफ करने के लिए, पार्टी करने के लिए हमेशा वक्त होगा, पर पहले पत्थरों पर ध्यान दीजिए, ऐसी चीजें जो सचमुच मैटर करती हैं, अपनी प्रायोरिटीज सेट कीजिए। बाकी चीजें बस रेत हैं। दोस्तों, आपको इस किताब की समरी कैसी लगी, नीचे कमेंट करके बताएं। अगर आप किसी किताब की हिंदी में समरी चाहते हैं तो वो भी नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, हम जरूर उसकी समरी का वीडियो बनाएंगे। लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।